दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज के लिए सबसे पहली खबर, माध्यमिक कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए हो जाइए तैयार, 12 से 16 अप्रैल तक कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। जी हाँ, माध्यमिक कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए 12 से 16 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बिहार बोर्ड ने इस बाबत पर निर्देश जारी किया है, जिसमें परीक्षार्थियों को आवेदन और ऑनलाइन पेमेंट के बारे में बताया गया है। आवेदन की प्रक्रिया 12 अप्रैल से शुरू होगी। आवेदन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ऑफिशियल वेबसाइट www.biharboardonline. पर अपलोड किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन व शुल्क जमा करने का जिम्मा स्कूल के प्रिंसिपल के पास होगा। स्कूल के प्रिंसिपल आवेदन का फॉर्म डाउनलोड कर माध्यमिक कंपार्टमेंटल परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए विद्यार्थियों को उपलब्ध कराएंगे और उनसे विधिवत भरे हुए परीक्षा आवेदन पत्र व शुल्क प्राप्त कर समिति की वेबसाइट पर तय अवधि के भीतर ही साइट पर डालेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि समिति की ओर से कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए ऑनलाइन परीक्षा आवेदन शुल्क साठ रुपये, ऑनलाइन एंट्री शुल्क बीस रुपये, परीक्षा शुल्क सौ रुपये, विविध शुल्क साढ़े तीन सौ रुपये, अंक पत्र शुल्क डेढ़ सौ रुपये और अप्रमित प्रमाण पत्र शुल्क सौ रुपये लिए जाएंगे। मसलन कुल आठ सौ तीस रुपये लिए जाएंगे। बिहार में कोरोना का कहर, इस बार भी रामनवमी पर नहीं निकलेगी शोभ यात्रा, रमजान में मस्जिदों में नहीं होगा इबादत। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण के एक बार फिर से बढ़ते प्रभाव को देखते हुए इस रामनवमी और रमजान के मौके पर लोग अपने अपने घरों में ही पूजा और इबादत करेंगे। एक तरफ मंदिरों में ना तो जय श्री राम की गूंज होगी और ना ही शोभ यात्रा निकलेगी। वहीं पाक माह रमजान में पटना के बाजारों में इस बार भी रौनक फीकी रहेगी। मुस्लिम समुदाय के लोग इस बार भी मस्जिदों में जाकर इबादत नहीं कर पाएंगे। ऐसे में अपने अपने घरों में ही इबादत करेंगे। लगातार दूसरे साल पर्व त्योहार पर कोरोना के साये से लोग मायूस हैं। अगली बड़ी खबर, कोरोना संकट के कारण पटना का महावीर मंदिर बंद, लेकिन खुलेंगे नैवेद्यम काउंटर। जी हां, पटना रेलवे स्टेशन स्थित महावीर मंदिर में बिहार सरकार के निर्णय आलोक में भक्तों का प्रवेश बंद हो गया है, लेकिन भक्तों को नैवेद्यम मिलता रहेगा। महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर कुणाल ने बताया कि मंदिर के प्रवेश द्वार पर स्थित सभी नैवेद्यम काउंटर सुबह से शाम सात बजे तक खुले रहेंगे। इसके अलावा उन्होंने बताया कि रामनवमी के दिन महावीर मंदिर पूरी तरह से बंद नहीं है, सिर्फ भक्तों को जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। मंदिर में ध्वज बदला जाएगा, साथ ही विधिवत पूजा होगी। राम जी के जन्मोत्सव की आरती का भी आयोजन किया जाएगा, जिसमें मुख्य पंडित ही शामिल हो पाएंगे। भक्तों के लिए लाइव दर्शन शुरू रहेगा। पिछले साल मंदिर बंद था, लेकिन इस बार मंदिर में सिर्फ श्रद्धालुओं का प्रवेश बंद है। मुंबई और पुणे से पटना आई चार ट्रेनों में मिले छप्पन कोरोना पॉजिटिव, अगले दो दिनों में आएगी कई और विशेष ट्रेनें। पूरे देश में कोरोना मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। दूसरे राज्यों से बिहार लौट रहे लोगों में कोरोना के केस लगातार सामने आ रहे हैं। रविवार को भी मुंबई और पुणे से आई चार ट्रेनों में छप्पन कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। पटना के विभिन्न स्टेशनों पर इन ट्रेनों के आने के बाद इन सभी यात्रियों की रैपिड एंटीजन किट से जांच की गई और इसमें पॉजिटिव आने वालों को आइसोलेशन सेंटर में भेजा गया है। अब वैक्सीन के लिए दावेदारी, बिहार ने केंद्र सरकार से मांगी 30 लाख डोज। जी हां, बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान को तेजी देने के लिए अब और ज़्यादा वैक्सीन डोज की जरूरत है। राज्य के अंदर फिलहाल हर दिन औसतन दो से तीन लाख डोज की खपत हो रही है और ऐसे में वैक्सीन के स्टॉक में कमी होने से टीकाकरण अभियान प्रभावित हो सकता है। लिहाजा राज्य सरकार ने केंद्र से 30 लाख वैक्सीन की मांग की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल यानी 11 अप्रैल से लेकर 14 अप्रैल तक पूरे देश के अंदर कोरोना टीकाकरण का विशेष अभियान चलाने को कहा था। टीकाकरण उत्सव के लिए बिहार में हर दिन तकरीबन चार लाख डोज का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे में अगले चार दिन में वैक्सीन की 16 लाख डोज की आवश्यकता होगी, जिसके लिए ये मांग रखी गई है। बड़ी खबर, बिहार में हाई स्पीड में फैल रहा है कोरोना। आज फिर सैंतीस सौ छप्पन लोग मिले पॉजिटिव, हर 10 मिनट में 26 लोग हो रहे हैं संक्रमित। जी हां, महाराष्ट्र, दिल्ली, पंजाब और मध्य प्रदेश में विकराल रूप धारण कर लिया कोरोना, अब बिहार में भी आफत मचा रहा है। सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक बिहार में हर 10 मिनट में दो दर्जन से ज़्यादा लोग पॉजिटिव मिल रहे हैं। पिछले 24 घंटे में बिहार सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक राज्य में तीन हजार सात सौ छप्पन कोरोना के नए केस सामने आए हैं। वहीं राजधानी पटना में सर्वाधिक तेरह सौ बिरासी नए केस मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में एक्टिव केसों की संख्या बढ़कर चौदह हजार छह सौ पंचानवे तक पहुंच गई है। इसके अलावा आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में कोरोना से छह लोगों की मौत भी हो चुकी है।
अगली बड़ी खबर, पटना में श्राद्ध कार्यक्रम में फूटा कोरोना बम, 25 में से 20 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव, अधिकारियों के उड़े होश। जी हां, राजधानी पटना में कोरोना संक्रमण बेकाबू हो गया है। पटना के कंकड़बाग इलाके से एक ऐसी घटना सामने आई है जिसने सबके होश उड़ा दिए हैं। दरअसल एक श्राद्ध कार्यक्रम में कोरोना बम फूटा है। श्राद्ध में शामिल होने आए 25 में से 20 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिसके कारण उस मोहल्ले में हड़कंप मच गया है। मामला राजधानी पटना के कंकड़बाग का है, जहां एक श्राद्ध कार्यक्रम में शामिल हुए 25 लोगों में से 20 कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। यह घटना सामने आने के बाद प्रशासनिक अधिकारियों के भी होश उड़ गए हैं। बताया जा रहा है कि जिन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उन्हें होम आइसोलेशन में रखा गया है। जो लोग इनके संक्रमण में आए उन्हें भी कोरोना टेस्ट कराने की सलाह दी गई है। बिहार में सुब्रत राय के खिलाफ वारंट जारी, सहारा इंडिया के मालिक पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार। जी हां, बड़ी खबर नवादा जिले से सामने आ रही है, जहां दो दिन पहले कोरोना पॉजिटिव पाए गए सहारा इंडिया के मालिक सुब्रत राय के खिलाफ कोर्ट ने गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया है। सहारा प्रमुख के अलावा बैंक के कई अन्य अफसरों को भी अरेस्टिंग को लेकर भी वारंट जारी किया गया है। इन सभी के ऊपर एक विधवा महिला का पैसा पचाने का आरोप लगा है। नवादा जिला उपभोक्ता फोरम कोर्ट ने सहारा इंडिया के अध्यक्ष सुब्रत राय के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। सुब्रत राय सहारा के साथ साथ उनके बैंक के सेक्टर मैनेजर नवादा और रीजनल वर्कर रीजनल कार्यालय बिहार शरीफ के खिलाफ भी वारंट जारी किया गया है। अशोक राजपथ को जाम से मिलेगी छुट्टी, पटना में जल्द शुरू होगा डबल डेकर एलिवेटेड रोड का निर्माण। जी हां, पटना के लोगों को जल्द ही अशोक राजपथ पर लगने वाले लंबे चौड़े जाम से छुटकारा मिलने वाला है। पहली बार राजधानी में डबल डेकर एलिवेटेड रोड के निर्माण से जाम की समस्या से निजात मिल जाएगी। निर्माण की यह जिम्मेदारी बिहार राज्य पुल निर्माण निगम पर सौंपी गई है। आपको बता दें कि अशोक राजपथ के संकरा होने के कारण डबल डेकर एलिवेटेड रोड बनाने का निर्णय किया गया है। जानकारी हो कि इस डबल एलिवेटेड रोड का निर्माण कारगिल चौराहे से होगा, जिसकी लंबाई 2200 मीटर लंबी होगी और इसके निर्माण कार्य में लगभग 442 करोड़ की लागत आएगी। घर से दो दो अर्थी निकली तो रो पड़ा पूरा शहर, शहीद इंस्पेक्टर को दिया गया गार्ड ऑफ ऑनर। जी हां, घर से एक के बजाय दो दो अर्थी निकली तो पूरा शहर रो पड़ा। शहीद थानेदार अश्विनी कुमार और उनकी मां उर्मिला देवी की एक साथ अर्थी निकली। दोनों की अंतिम यात्रा देख पूरा शहर रो पड़ा।
दोनों के पार्थिव शरीर को एक साथ गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। अंतिम यात्रा में काफी संख्या में लोग पहुंचे थे। दोनों की चिता अगल बगल बनी और अंतिम संस्कार किया गया। दूसरी ओर शहीद इंस्पेक्टर अश्विन कुमार की बड़ी बेटी नैन्सी ने आरोप लगाया है कि उनके पिता की मौत पुलिस वालों के कारण हुई है। उधर इस मामले में बिहार पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। मामले में लापरवाही बरतने के आरोप में सर्किल इंस्पेक्टर मनीष कुमार सहित सात पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। बिहार पंचायत चुनाव की तारीखों के ऐलान का रास्ता आज होगा साफ। ईवीएम मसले पर हाईकोर्ट में सुनवाई आज। जी हां, आठवीं बार ईवीएम से पंचायत चुनाव कराने की राज्य निर्वाचन आयोग की याचिका पर अब 12 अप्रैल यानी कि आज पटना हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। आयोग हाईकोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहा है, जिसके बाद चुनाव कार्यक्रम की घोषणा की जाएगी। इस बीच इतना साफ हो चुका है कि अब तय समय पर चुनाव संभव नहीं है। ऐसे में अन्य विकल्पों पर भी विमर्श होने लगा है। नियम के मुताबिक 15 जून से पहले चुनाव होने जरूरी है। 15 जून से ही सभी पंचायत प्रतिनिधियों के शक्ति समाप्त हो जाएगी। मिशन झारखंड के लिए कूच करेंगे तेजस्वी, उपचुनाव में करेंगे चुनाव प्रचार। जी हां, पश्चिम बंगाल और असम के बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अब झारखंड का रुख करने वाले हैं। तेजस्वी यादव का मिशन झारखंड 13 अप्रैल को शुरू होगा। नेता प्रतिपक्ष 13 अप्रैल को पटना से देवघर पहुंचेंगे और झारखंड की एक विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव में महागठबंधन के उम्मीदवार के लिए जनसभा को संबोधित करेंगे। बड़ी खबर, बिहार के बरौनी और महाराष्ट्र के बांद्रा के बीच चलेगी दो जोड़ी स्पेशल ट्रेनें। जी हां, देश में कोरोना वायरस के नए मामलों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी जारी है। बिहार के बरौनी और महाराष्ट्र के बांद्रा टर्मिनल के बीच दो जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने बताया कि 16 अप्रैल से 28 मई तक प्रत्येक शुक्रवार को ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। यह ट्रेन पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, बक्सर और पटना के रास्ते चलाई जाएगी। वहीं वापसी में यह ट्रेन बरौनी से बांद्रा टर्मिनल के बीच 19 और 26 अप्रैल के अलावा 3, 10, 17, 24 एवं 31 मई को चलाई जाएगी। दूसरी ट्रेन बांद्रा टर्मिनल से बरौनी के बीच गोरखपुर, बेतिया, मुजफ्फरपुर के रास्ते चलाई जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना को लेकर 17 अप्रैल को होगी सर्वदलीय बैठक, बड़ा फैसला लेने की तैयारी में सरकार। देश विदेश में नए कोरोना के मामले बड़ी तेजी से फैल रहे हैं। बिहार में कोरोना वायरस के संक्रमण की रफ्तार काफी तेज हो गई है। प्रतिदिन हजारों से ज्यादा नए केस सामने आ रहे हैं। राज्य में कोरोना से बिगड़ते हालात को देखते हुए 17 अप्रैल को सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की अध्यक्षता में वर्चुअल मीटिंग की जाएगी। राजभवन की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक सर्वदलीय बैठक के लिए राज्यपाल सचिवालय सभी दल के नेताओं से संपर्क करेगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के किस स्थान में गुरु पर्व का आयोजन किया जाता है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।